नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका साथी कपिल तिवारी आज आपके सामने 7 अक्टूबर 2023 India Current Affairs का सेशन लेकर प्रस्तुत हूँ। इस सेशन में जितने ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन बने हैं उन पर मैं आपके साथ चर्चा करूँगा, साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य होंगे उनकी भी जानकारी मैं आपके साथ साझा करूँगा। साथ ही साथियों अंतिम में हम General Science के महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। वो आपके लिए उन सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए उपयोगी होंगे जो General Science है उसमें पूछी जाती है। तो इस सेशन को पूरा देखिएगा और पसंद आए तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। शुरुआत करेंगे साथियों इस सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, आपके सामने है पहला क्वेश्चन। हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहां पर जनजाति विश्वविद्यालय स्थापित करने की घोषणा की है? इंपॉर्टेंट लगा लेना साथियों। आपसे पूछा गया है कि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहां पर जनजाति विश्वविद्यालय स्थापित करने की घोषणा की है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा साथियों। तो आपका आंसर होना चाहिए तेलंगाना। क्या आंसर होना चाहिए? तेलंगाना में जनजाति विश्वविद्यालय स्थापित करने की घोषणा है जो प्रधानमंत्री जी के द्वारा की गई है। तेलंगाना के मुलुगु जिले में इसको स्थापित किया जाएगा। इस पर बजट है जो आठ सौ नवासी करोड़ का रहेगा। ये इंपॉर्टेंट रहेगा साथियों, बजट है जो आठ सौ नवासी करोड़ का रहेगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट है, यहां से प्रश्न बनेगा और जिले का भी नाम आपसे पूछा जा सकता है। इसके साथ मोदी जी ने साथियों राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड का गठन भी करने की घोषणा की थी। यानी तेलंगाना में जो जनजातीय विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा उस पर बजट पूछे तो आपका आंसर होना चाहिए सात सौ आठ सौ नवासी करोड़ साथियों। और किस जिले में, तो आंसर होगा मुलुगु जिले में इसको स्थापित किया जाएगा। बजट हो गया। इसके अलावा राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड के गठन की भी घोषणा की गई है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में आपको दो नंबर देके जा सकता है। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगला क्वेश्चन आपके सामने है। आपसे पूछा गया है एंटी टेरर सम्मेलन का आयोजन पांच से छह अक्टूबर को कहां आयोजित किया गया? एंटी टेरर सम्मेलन है जो उसका आयोजन पांच से छह अक्टूबर को कहां आयोजित किया गया? इंपॉर्टेंट लगा लेना साथियों, पूछा जा सकता है। एंटी टेरर सम्मेलन है उसका आयोजन पांच से छह अक्टूबर के बीच है जो कहां किया गया? तो आंसर होगा नई दिल्ली में किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा साथियों, कहां किया गया? नई दिल्ली में किया गया। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा। अब इसका उद्घाटन किसने किया ये भी अपने को पता होना चाहिए। तो आंसर होगा केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा साथियों इसका उद्घाटन किया गया था। और अब इसका उद्देश्य क्या रहेगा वो इंपॉर्टेंट है। उद्देश्य क्या है कि जो आतंकवादी गतिविधियाँ हो रही है उनको रोकना इसका प्रमुख उद्देश्य रहेगा। नहीं, आतंकवाद को आतंकवाद को रोकना इसका प्रमुख उद्देश्य रहेगा। जो आयोजन हुआ था वो किसने कराया था? राष्ट्रीय जांच एजेंसी के द्वारा इसका आयोजन कराया गया। क्या क्या क्वेश्चन बनेंगे इस क्वेश्चन से? आपसे पूछेगा एंटी टेरर सम्मेलन आयोजन कब हुआ, तो आपका आंसर होना चाहिए पांच व छह अक्टूबर को आयोजित किया गया। कहाँ किया गया? तो आंसर होगा दिल्ली में। उद्देश्य पूछे तो उद्देश्य रहेगा साथियों आतंकवाद के खिलाफ है, जो आतंकवाद को खत्म करना इसका उद्देश्य रहेगा। उद्घाटन किसने किया? तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा किया गया। आयोजन किसने कराया? तो राष्ट्रीय जांच एजेंसी के द्वारा इसका आयोजन कराया गया। इंपॉर्टेंट फैक्ट थे इस क्वेश्चन के। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आपसे पूछा गया है ग्लोबल मोबाइल स्पीड रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? आपसे पूछा गया है ग्लोबल मोबाइल स्पीड रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है, तो आंसर होगा सैंतालीसवें स्थान पर है भारत। कौन से स्थान पर है? तो आंसर होगा सैंतालीसवें स्थान पर है भारत है साथियों। अब फाइव जी आने के बाद है जो भारत में मोबाइल स्पीड परफॉर्मेंस है, परफॉर्मेंस है जो पांच पॉइंट उनसठ गुना बढ़ गई है। पूछा जा सकता है, कई बार यूनिक क्वेश्चन भी पूछा जाता है। आपसे पूछेगा ग्लोबल मोबाइल स्पीड रैंकिंग में भारत कौन से स्थान पर है, तो आपका आंसर होना चाहिए सैंतालीसवें सैंतालीसवें स्थान पर है। फाइव जी आने के बाद मोबाइल स्पीड परफॉर्मेंस में है जो तीन पॉइंट पांच गुना बढ़ गई है। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? तो आंसर होगा जॉन फोसे को दिया गया। किसको दिया गया? जॉन फोसे को दिया गया। कौन सा पुरस्कार? साहित्य का नोबेल दिया गया। और ये कहाँ के हैं? तो आपका आंसर होगा नॉर्वे के हैं। कहाँ के हैं? नॉर्वे के रहने वाले हैं। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कौन? जॉन फोसे कहाँ के रहने वाले हैं? तो आपका आंसर होगा नॉर्वे के रहने वाले हैं। इनको, इनके नाटक व जो कहानियां हैं साथियों, वो उन लोगों को आवाज देने में सक्षम मानी गई जो अपनी बात कह नहीं सकते थे, इसलिए इनको है जो 2023 का साहित्य का नोबेल है प्रदान किया गया। किसे दिया गया? जॉन को दिया गया। कहाँ के हैं? नॉर्वे के हैं। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है साथियों। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आपसे पूछा गया है आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन बने हैं? आरबीआई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं जो कौन बने हैं? तो आपका आंसर होगा मुनीश कपूर बने हैं। कौन बने हैं? मुनीश कपूर बने हैं। पूछा जा सकता है साथियों, आरबीआई से संबंधित क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, तो आंसर रहेगा मुनीश कपूर बने हैं। आरबीआई की बात करें तो आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है और वर्तमान में इसके गवर्नर हैं जो शक्तिकांत दास हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई, मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है और वर्तमान में इसके गवर्नर हैं जो शक्तिकांत दास हैं, ये भी अपने को पता होना चाहिए। आगे बढ़ेंगे।
अगला क्वेश्चन आपके सामने साथियों, उन्नीसवें एशियाई खेलों में तीरंदाजी में ज्योति सुरेखा व ओजस देवताले ने कौन सा पदक है जीता? तो गोल्ड जीता है इन्होंने। कौन सा जीता है? तो आपका आंसर होना चाहिए गोल्ड जीता है किसने? एशियाई खेलों में तीरंदाजी में ज्योति सुरेखा व ओजस देवताले ने कौन सा पदक जीता है? आंसर होगा गोल्ड इन्होंने अपने नाम किया है। प्रथम बार तीरंदाजी में गोल्ड जीता है, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन रहा है। कौन कौन है? ज्योति सुरेखा व ओजस देवताले ने तीरंदाजी में है जो गोल्ड जीता है। इसके अलावा अन्नू रानी ने भी साथियों भाला फेंक में गोल्ड जीता था, ये भी अपने को याद रखना है। अन्नू रानी वाला भी आपको याद रखना है कि इन्होंने जो भाला फेंक में गोल्ड जीता था, पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, हाल ही में चर्चा में रहे प्रोजेक्ट उद्भव का संबंध किससे है? चर्चा में रहे प्रोजेक्ट उद्भव का संबंध किससे है? इंपॉर्टेंट रहेगा। तो ये भारतीय सेना से इसका संबंध है और भारतीय सेना इससे क्या करेगी इस पर भी अपने अब जानकारी लेंगे। किससे संबंध रहेगा? आंसर होगा भारतीय सेना से इसका संबंध रहेगा। और भारतीय सेना है जो साथियों, इसमें क्या है कि जो अपने प्राचीन ग्रंथ है उससे युद्ध कौशल, कूटनीति व किस प्रकार की रणनीति बनाई जाए, युद्धों की सीखने की बारीकियों का इसका अध्ययन है इससे करेगी। यानी जो पुराने ग्रंथ हैं उसमें युद्ध कौशल, कूटनीति व राजनीति जो छोटी छोटी बारीकियां हैं उनको सीखा जाएगा। आपसे सीधा का सीधा पूछेगा प्रोजेक्ट उद्भव का संबंध किससे है, तो भारतीय सेना से इसका संबंध रहेगा। आगे बढ़ेंगे। आगे है साथियों, हाल ही में अपशिष्ट जल उपचार के लिए आईआईएससी बेंगलुरु के द्वारा किस एंजाइम का विकास किया गया? आपका आंसर होगा मैनेटिक एंजाइम। कौन सा? मैनेटिक एंजाइम। मैनेटिक एंजाइम है, इसका आविष्कार है जो किया गया था। किसके द्वारा? आईआईसी बेंगलुरु, बेंगलुरु के द्वारा जो किया गया। इसका उपयोग क्या है कि जो उद्योगों से अवशिष्ट जल निकलता है साथियों, उसका उपचार करना। इसके अंदर ये एंजाइम डालने के बाद साथियों 10 मिनट के अंदर है जो इसका शुद्ध जल कर देगा, यानी उसको स्वच्छ कर देगा। ये इसमें बताया गया। यानी ये जो एंजाइम है, मैग्नेटिक एंजाइम है, उसको इस जल में है जो सनलाइट की उपस्थिति में अपने 10 मिनट रखेंगे तो उसका उपचार कर देगा। ये भी अपने को पता रखना है। पूछा जा सकता है कितनी मिनट, तो आपका आंसर होना चाहिए 10 मिनट का समय है तो इसमें लगेगा। इंपॉर्टेंट रहेगा मैग्नेटिक एंजाइम। आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, हाल ही में चीन की बीआरआई के तहत दक्षिणी पूर्व एशिया की प्रथम हाई स्पीड रेल वूस वूसो कहाँ से शुरू की गई? तो आंसर होगा इंडोनेशिया से। कहाँ से शुरू की गई है? इंडोनेशिया से शुरू की गई है। कहाँ से शुरू की गई है? तो आपका आंसर होगा इंडोनेशिया से शुरू की गई है। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। इसकी स्पीड है जो साथियों वो इंपॉर्टेंट रहेगी, 350 किलोमीटर प्रति हॉर्स के हिसाब से इसकी स्पीड है जो रहेगी। इसके अलावा साथियों इसका आपसे पूछे कि इसको लॉन्च किसने किया, तो राष्ट्रपति हैं वहां के जोको विंडो के द्वारा इसको शुरू किया गया था। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है क्योंकि बीआरआई यानी चीन की जो बीआरआई है उसके तहत दक्षिणी पूर्व एशिया की प्रथम हाई स्पीड है, इसलिए इंपॉर्टेंट बन रहा है। कई बार ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने, हाल ही में सिक्किम राज्य में किस नदी में बाढ़ आने से प्रदेश के कई क्षेत्रों से संपर्क टूट गया? तो तीस्ता नदी है साथियों, काफी जीवन यहाँ पर प्रभावित हुआ है तीस्ता नदी में बाढ़ आने के कारण। कहाँ पर? सिक्किम राज्य में। कई बार ऐसा जो जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है, यानी हम Current Affairs से कितने जुड़े हैं, उसमें ऐसा भी प्रश्न है पूछा जा सकता है कि सिक्किम राज्य में हाल ही में किस नदी के कारण बाढ़ आई थी जिससे जान माल की हानि हुई, तो आपका आंसर होना चाहिए तीस्ता नदी। अब आगे साथियों अपनी सीरीज रहेगी General Science के महत्वपूर्ण क्वेश्चन पर अपने चर्चा करेंगे। साथियों मेरे द्वारा किया जा रहा है यह प्रयास कि मैं आपको कम समय में शानदार क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहा हूं, साथ ही आपको डेली जो General Science से भी अपडेट करता हूं। इस एक सेशन में यह सेशन रहता है साथियों 10 या 12 मिनट का। पसंद आए तो इस सेशन को लाइक वैसे जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। आपसे पूछा गया है अति सूक्ष्म वस्तुओं के आवर्धन के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है, तो माइक्रोस्कोप इसका आंसर रहेगा। आंसर क्या रहेगा? माइक्रोस्कोप इसका आंसर रहेगा। भूकंप की तीव्रता तीव्रता मापने वाला यंत्र कौन सा होगा? सिस्मोग्राफ। ये भी अपने को ध्यान रखना है, सिस्मोग्राफ है वो रहेगा। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। आगे बढ़ेंगे। आगे है शरीर के आंतरिक अंगों का परीक्षण किस उपकरण के द्वारा किया जाता है, तो एंडोस्कोपी। ये भी अपने को पता होना चाहिए किसके द्वारा किया जाता है, एंडोस्कोपी। शरीर के आंतरिक अंगों का परीक्षण है जो किस उपकरण के द्वारा किया जाता है, आंसर होगा एंडोस्कोपी के द्वारा किया जाता है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है स्टेथोस्कोप में रोगी के दिल की धड़कन की ध्वनि डॉक्टर के कानों तक पहुंचती है, ध्वनि के बहुत बहुपरावर्तन के चलते पहुंचती है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है साथियों, पूछा जा सकता है। ध्वनि के बहुपरावर्तन के द्वारा है जो ध्वनि है जो डॉक्टर के कानों तक पहुंचती है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है रहेगा। आगे है आंधी के आने से पूर्व बैरोमीटर में पारे का स्तर है जो सामान्य स्तर से नीचे आ जाएगा। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है रहेगा। क्या है कि इसमें क्या रहेगा, सामान्य स्तर से नीचे आ जाएगा। बैरोमीटर का जो पारे का स्तर है वो सामान्य स्तर से नीचे आ जाएगा। तो साथियों ये पांच महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे General Science के। इसके अलावा India Current Affairs के महत्वपूर्ण 10 प्रश्न मैंने आपके साथ शेयर किए। मेरा प्रयास रहा कि कम समय में आपको Current Affairs भी मिल जाए, साथ ही General Science से भी आपका रिवीजन हो जाए। मेरे द्वारा किया जा रहा यह प्रयास आपको पसंद आया है तो इस सेशन को लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। Infusion Notes के यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। सेशन पसंद आया है तो अपने दोस्तों में इसे जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।